Hello everyone, welcome back to the channel अगर आप short term investment करना चाहते हो या फिर आप daily trading करते हो तो आपको उसके लिए technical analysis करना आना चाहिए और technical analysis करने के लिए जो basic tools use हुए जाते है number one है train line और number two support and resistance ये सब आपको draw करना आना चाहिए मैं अपना पिछला वीडियो में पूरा details में समझाया हूँ कि आप किस तरह से train line को draw करोगे पूरा basic से तो अगर आप train line draw करना भी तक नहीं सुखे तो आई बटन पर link मिल जाएगा description पर link मिल जाएगा आप उस पर click करके वीडियो देख सकते हो और आज का हमारा जो वीडियो रहेगा पूरा basic से start करेंगे support and resistance हम लोग किस तरह से draw करेंगे कौन सा ओ एडिया है जो अच्छा support ये फिर अच्छा resistance से काम करता है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं आप तो जानते ही होगे कि जब भी कोई stock moment करता है इस stock हमें से एक जिगजग कोई में इस तरह से moment करता है ठीक एक हमें से जिगजग कोई में moment करता है आप अगर नॉर्माल इस बात को देखोगे और आप अगर यहाँ इसका जो bottom है ये वाल अडिय है अगर अगर नॉर्माल आप एक line खिशते हो horizontal line ठीक है तो आप देखो जब जब यह stock इस horizontal line का आसपास आया है तब तब यह stock वहाँ से उपर गया है यहाँ से उपर चला गया अब यहाँ से possibilities ये बनता है कि वह यहाँ से उपर इस तरह से इस तरह से करते हुए फिर से moment कर सकता है तो बिसे के लिए support क्या है support basically एक area ये फिर एक particular price है जहां से वो stock हमेशा उपर की तरफ जाता है ठीक है ये हो गया आपका support और अगर मैं बात करूँ रजिस्टर्स का आप अगर इसी पात को पकड़ोगे और अगर मैं उपर यहाँ पर एक horizontal line ड्रॉ करता हूँ इस तरह आप देखोगे कि यहाँ यहाँ एक बार reject लिया फिर यहाँ पर इसके ब्रेक कर दिया तो यह जो area जहां से एक बार दो बार तीन बार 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 rejection ले रहा है वो area बन जाता है हम लोग का resistance area ठीक है और जहां से वो नीचे से उपर की तरफ जाता है वो area बन जाता है हमारा support ठीक है तो इतना अब को समझना आ गया होगा अब जब भी कोई stock मालने जिए कोई stock resistance को break कर दिया यह जो resistance था यह वाला line इस resistance को इसने break कर द आएगा यानि जो resistance था वो resistance तूटने का बात बन जाता है support future में और इस तरह से zigzag way में फिर से यहां पर आएगा फिर यहां से उपर की तरफ जाएगा ठीक है तो अगर कोई stock कोई resistance को तोर देता है जैसे कि यहां पर इसने तोरा तो तो तब वो resistance support बन जाता है और ठीक उसी प्रकार अगर मैं बात करूँ इस support का तो माले जीए stock यहां से इस तरह से movement करता रहा है करता रहा है करता रहा है और इहां इसके बाद इस support को तोर दिया जैसा मैं आपको बताया कि जब भी कोई stock किस resistance अडिया को तोर देता है वो बन जाता है support ठीक उसी तरह अगर कोई stock का resistance ठीक है तो future में यह क्या करेगा future में अगर माले जीए से तोर दिया तो यहां से इस तरह से movement करते हुए इस line का सपास जाएगा फिर वो यहां से नीचे के तरह पास जाएगा यानि यह जो support का काम कर रहा था अभी हम लोग का काम करेगा resistance का का काम ठीक है अब तक आपको स करता हूँ कि आप अच्छा support and resistance किस तरह से identify करोगे यह तो मैं आपको बता दिया सिंप्ल लाइन चार्ट में ड्राव करके पर जो most use चार्ट होता है वह होता है आपका candlestick chart candlestick chart में हम लोग किस तरह से अच्छा support and resistance area को identify करेंगे तो यह आप देख सकते हो यह है आपका indigo का chart ठीक है मैं यह सब पहले remove कर देता हूँ आप normally इस chart को देखो आप अगर उपर इस price को देखो कि इस area को ठीक है यहां से यह एक बार गीरा फिर यहां से फिर से वह एक बार गीरा यानि clearly जो यह area दिख रहा है ना उपर वाला area यह एक resistance का area है पर आपके मायन में question होगा कि पिक करूँ जो अच्छा resistance है तो आपको मैं सबसे पहले बता दूं कि support और resistance एक particular price नहीं होता है आपको यूट्यूब पर वीडियो मिल जाएगा जहां पर वो बताएगा कि support यह वाला price होगे हम लोग का support पर आप अगर अच्छे से analysis करोगे तो आपको पता चलेगा support या फि है में अपने माइंड से हटा दो कि support या फिरेजिस्टर्स को यह particular price होता है support अगर मैं आपको यहां इस एडिया को बात करूँ आप देखो पहले बार उसने यहां से reject लिया इस पॉइंट से इस पॉइंट से इस पॉइंट तो यहां पर हम लोग एक लाइन प्लॉट कर दें तो यह तरह से ठीक है और sorry और अब अब देखो यहां पर इसने अग्वार एक लिए और यहां से फिरह बार उपर चला गया इसने इहां से और यट कर दिया, तो यह जो area बनता है ना, यह हम लोग का बन जाता है resistance area, यह अगर मैं यहां से एक triangular area को ड्रा करूँ इस तरह से, तो जब जब कोई stock इस area के आसपास जाएगा, तब तब वो stock वहां से नीचे की और आएगा, ठीक है, और आपको मैं बता रहू कि support या resistance हमें सा एक area इसलिए होता है, क्योंकि जब भी कोई false breakout होता है ना, उसको identify करने में आपका बहुत help करेगा, कि आप अगर कोई एक particular area को पकर कर आगे बढ़ते हो, कि वो support या फिरो resistance है, ठीक है, और अगर मैं अभी इसी चार्ट में इस area की बात करूँ, इस area की, आप हम लोग का जो area होगा ना, यह वाला हम लोग का यहां से लेकर यहां तक इस area हम लोग का एक support का काम करेगा, यह वाल एडिया हम लोग का support का काम करेगा, आप देखो अब, यहां पर जब आया था, यहां से उपर चला गिया, यहां पर आया, यहां से उपर चला गिया, यहां यहां से तो एक बार दो बार पर इस एडिया का किया यहां से तो उसने फिर रिजेक्शन दिया है ठीक है अब अभी तरह आपको समझ आगे कि मैं क्या समझाना चाहता हूं आपको कि सपोर्ट रेजिस्टेंस एक पर्टिकुलर पाइस पॉइंट नहीं होता है वह एक एडिया चाहिए होता है ठीक है तो इह होगे आपका इस चार्ट में सपोर्ट्र रेचिसन को इस तरह से पॉट्ट कियो अब अगर इस चार्ट केम पास्ट को पकड़ों आप देखू normal इंपास्ट को पकड़ तो हम ग्रहिशन यहां से पास पस था आप देख सब्सक्रपर था तो आ मैं आपको यह बता रहा हूं कि जब भी कोई स्टॉक किसी दो एडिया से बार बार रिजेक्शन लेता है तो ओ एडिया हम लोग का बन जाता है रिजिस्टर्स एडिया तो इस केस में अगर मैं यहां पर बात करूं इंडिक और इसी चार्ट कबर आप देखे पहली बात यहां हम लोग का रिजिस्टंस का क्याम करें समझे आरा आपको आप दो बर तरी तरी कि यहां पर जाया यहां पर उसके चला अप data इसके नीचे चला गिया तो आपको अबी तक समझों गया होगा किसरे हम लोग सपोंड़ाएं बीदीक तरह से बदो आप करूं यहां पर एक बर से रwościक्त लिया फिर दोबर से बार देखेंगे कि जब भी कोई इस तो जगा से बारबर मार्रिक रहा है वह एडिया हम लोग का सऽपोर्ट यह फिर हम लोग का ओड़े वन जाएगा अब देखो अगर मैं यहां पर इस बॉटं की बात प्रोरी यहां यहां पानिए से उपर चला गया तो यह जो एरिया हम लोगका निकालता है हिहां से लेकर इस पॉइंट का एरिया यह हमelu का सपोोर्ट का काम करेग हो ठीक है समझ को अभी तक को केणा हो गया होगा यहां से पिखता हूं। यह देखो आप देख सकता हूं कि यह नॉर्माल सो PA और से तरफ राधें दूसरी इसटा I भीर से यहां से तरफ यहां से तर HIV दोश्रीघे तरफ जीक्वा WE पड़े ठीक है तो यह जो इसका बीच का एडिया ना यह एडिया हम लोग का बन जाता है रिजिस्ट्रेशन्स एडिया अब देखो आप यहाँ पर इसने आया फिर यहां सो नीचे चला गया फिर इसनेघ्वर ब्रेक कज़ने की कोसिस किया फिर यहाँ से लागिवाण आप देखो मैं आपको कियो बोल रहा था वारवाख कि हम लोगा की एक superior करेंगे आप अगर माइवे आप का तुरंती इसने यहां से इतना बड़ा फॉल दिया ठीक है तो यह जो छोटा-छोटा-फॉस ब्रिकाउट होता है ना इसी कुस आइल्डिफाइ करने के लिए हम लोग एक टैंगुलर एरिया बनाकर उस एरिया को रिजिस्टर्स के हिसाब से हम लोग ट्रिट करते हैं समझे लिया तो दो बार कि तरब तो यहां से लेकर इस एडिया के बात करूं तो यह एडिया बन जाते हैं हम लोग का सपोर्ट एडिया अब देखो तीसजी बड़ जब आया था कितना अच्छा यहां से कितना अच्छा में इतना आपका 20% कासभ़ आपको अस्पास का मुमेंट इसको में clear कर दो अब देखो आप देख सकतो नॉर्मल्य आपकर इस portion को देखोगे आपको पता चल जाएगा यहां पर देखकर कि यहां से एक बार इस्टाप ऊपर चला गया फिर नीचे यहां से इस्टाप ऊपर चला गया दो पांट यह वाला तो एडिया हम लोग का सपोर् काम करता है यानि अगर वह रेजिस्टेंस का काम करता था तो आपका अगर देखोगे इस सपोर्ट को तोड़ दिया था तो अन्ने के बाद जब यह इस इस अरिया के आसपास आया वह यहां से नीचे की तरफ चला गया लगभग लगभग 9-10% का आसपास 9.86% मिलगे आपको live example इसलिए में बोल रहा था आपको जब भी कोई stock कोई strong support effect को strong registration को तोर दिता है वो उल्टा काम करता है और उसका live example आपको दिपक नाइटर्ट में दिख रहा है कि जब भी वो इस area को तोर दिया था और उसके बाद जब वो दुबारा इस support area को touch करने के लिए आया था उस area को यहां से उस area से वो नीचे के तरह पागया यानि यह जो हम लोग का पिछले वाला support का काम कर रहा था अब वो register सा काम कर रहा और अभी future में आप देख सो तो यह आपका बड़ा moment देखकर और इस support के एरिया के आसपर straight कर रहा है ठीक है अब मैं आपको इसी का अगर मैं पीछे लेकर चलता हूं आपको यह तो अपका strong uptrend पर रहा है दिपक nitrate मैं आपको कोई और एक लिस्टाग दिखाता हूं लेट फ़र जम पेल आपका ओन जीसी लेकर लेकर चलता हूं यह देखो इहां पर इसने ऑन नची के तरफ आया फिर ऊपर चला गया फिर निची के तरफ आया ठीक है आप coronavirus जेकर इस point लेकर अगर मैं इस point को टास करता हूं so यह हो जाएगा हम लोग का एक resistance area अब देखो यह हम उनका first point था दूसरा point इस यहाँ पर आसपास तिसरी बार जब टच करने के लिए वो यहाँ से निची की तरफ चला गया अब हाले ही इसने एक बरा bullish candle form किया और इस resistance area को इसने तोर दिया था ठीक है मैं आपको दूसरा चार् area दो पॉइंट मिल गया है ना अब जब दो एडिया मिल जाता है हम लोग को बार बर वहां से रिजेक्ट लेड़ा है तो क्या करेंगा वहां उस एडिया से हम लोग एक रिच्टांगूल और एडिया ड्राव कर लेंगे ठीक है अब देखो तिसरी बार जब यहाँ इस एड कर दा एक ठेक्ट कहां से रिजवा तरह सस्टन नहीं कर पाए है थे आप देखो शोट्स mention हो रहे हुआ पर चला चला मृत पर देख्यों यहां से इरये से अंई रहां पर चला गया धिलो निचे आया फिर यहां से उपर चला गया फिर यहां पर आया एक तो सब्सेख रहा में उपर की तरफ जा रहा है तो हम लोग तो उतना एप बरा एडिया डॉप प्लाट नहीं कर पाएंगे अम लोग एक मतलब छोटा एरिया पकनने की कोशिस करेंगे यहां पर हम लोग क्या करेंगे नॉर्माल इस एरिया से लेकर इस एरिया तक एक टेंगल और जोन बना दें आपका बेसिक चीज़े है आप अगर अच्छे से प्रैक्टिस करोगे तो आपको वान विक के अंदर आपको रिजल्ट मिल जाएगा जो मेरा नेक्स वीडियो होगा वह आपका कमबाइं सपोर्ट एंड रिजिस्ट्रेंस और ट्रेंड लाइन को हम लोग दोनों को इस्तमा अगरियो में धन्यवाद